नमस्कार बच्चों मेरा नाम प्रदीप सिंग भाटिया है और आज हम बारवी कक्षा के स्मश्टिगत अर्शास्त्र का चौथा अध्याय आय और रोजगार के निर्धारन को पढ़ेंगे मैंने पिछले भाग में आपको इस अध्याय के बारे में थोड़ा सा बताया था जिसमें हमने समगर मांग, सामुहिक मांग, सीमांत उपभोग परवर्ती, सीमांत बचत परवर्ती, औसत उपभोग परवर्ती और औसत बचत परवर्ती पढ़ा था उसमें मैंने आपको बताया था कि सामुहिक मांग एक अर्थवयस्ता में कुल व्य को दर्शाता है सामुहिक मांग उपभोग तथा निवेश का योग होता है APC अर्थात ओसत उपभोग परवर्ती और APS अर्थात सिमान्त बचत परवर्ती का योग इकाई के समान होता है इसी प्रकार MPC और MPS का योग भी इकाई के समान होता है इसके आगे हम सामुहिक पूर्ती अर्थात समग्र पूर्ती अर्थात कुल पूर्ती का अध्यन करेंगे सामुहिक पूर्ती का अभी प्राय है एक अर्थवयस्था में वस्तूओं और सेवाओं की कुल पूर्ती सामुहिक पूर्ती सदयव एक अर्थवयस्ता की राश्री आय के समान होती है क्योंकि एक अर्थवयस्ता में जितनी वस्तों और सेवाओं की पूर्ती की जाती है उतना ही आय का स्रजन होता है अर्थात सामुहिक पूर्ती एस इसे लिखा जाता है जोकी आय के समान होती है हम यह जानते हैं कि आय का एक भाग उपभोग में प्रियोग किया जाता है तथा अन्य भाग की बचत होती है इस आधार पर सामुहिक पूर्ती इस आधार पर सामुहिक पूर्ती सी प्लस एस हुआ हमने इसी अध्याई के पिछले भाग में देखा था की सामुहिक मांग अर्थात एडी उभोग और निवेश का योग होता है आज मैं आपको सामुहिक पूर्ती के बारे में बताऊंगा तथा इसके पश्चात सामुहिक मांग और सामुहिक पूर्ती इन दोनों का हम एक साथ अध्यन करेंगे सामुहिक पूर्ती मैंने जैसा की आपको बताया सामुहिक पूर्ती एक अर्थ्वयस्था में राष्ट्य आए के समान होती है सामुहिक पूर्ती के अंतरगत एक अर्थ्वयस्था में सभी अंतिम वस्तुएं और सेवाएं जो उत्पादित हुई हैं उन्हें लिया जाता है तथा उनका मौदरिक मुल्य ही अर्थ्वयस्था में सभी साधनों में आए के रूप में बांट दिया जाता है यही कारण है कि सामुहिक पूर्थी और आय एक दूसरे के समान होते हैं सामुहिक पूर्थी को मैं आपको एक तालिका और एक चित्र की सहायता से समझाने क्या प्रयत्न करता हूँ सामुहिक पूर्थी में चार कॉलम बनते हैं सामुहिक पूर्ती में यह चार कॉलम आए, उभोग, बचत एवं सामुहिक पूर्ती के बनते हैं जैसे सामुहिक मांग में तालिका के अंतरगत चार कॉलम बने थे, उसी प्रकार से सामुहिक पूर्ती में भी चार कॉलम बनते हैं पहले कॉलम में आए, दूसरे कॉलम में उपभोग, यह दो घटक सामुहिक मांग के समय भी थे यहां तीसरे कॉलम में निवेश की जगा बचत को लिया जाता है, तथा चौथे कॉलम में सामुहिक पूर्ती, जो की उपभोग तथा बचत का योग है हमने पिछले भाग में पढ़ा था कि आए के शुन्य स्तर पर भी उपभोग हमेशा कुछ न कुछ रहता है उपभोग पचास रुपए है, जो की सुवायत उपभोग को दर्शाता है अभी मैंने आपको बताया, I is equal to उपभोग प्लस बचत इस आधार पर बचत को ग्याद करने के लिए, I में से उपभोग को घटा दिया जाता है यदि हम शुन्य आए में से उपभोग पचास रुपए को घटा देते हैं, तो हमारे पास रिनात्मक बचत बचती है यह रिनात्मक बचत क्या दर्शाती है? सामुहिक पूर्थी ग्याद करने के लिए उपभोग तथा बचत को चोड़ दिया जाता है जो शुन्य है इस आधार पर आए तथा सामुहिक पूर्थी एक दूसरे के समान है इस प्रकार यदि आए में लगातार वृद्धी होती रहती है तो उभोग में भी वृद्धी होती है मैंने आपको पिछले भाग में बताया था कि आए में वृद्धी होने पर उभोग में होने वाली वृद्धी आए की तुलना में कम होती है अर्थात यहां पर आय में 100 रुपे की प्रतेक स्तर पर वृद्धी हुई है जबकि उभोग में केवल 50 रुपे की प्रतेक स्तर पर वृद्धी हुई है इसका अभिप्राई यह है कि आय के प्रतेक स्तर पर बचत प्राप्त हो रही है आए के सौ रुपए के स्तर पर बचत शुन्य यह समस्तर बिंदू भी कहलाता है अर्थात समस्तर बिंदू वह होता है जहां आए एवं उभोग एक दूसरे के समान हो या फिर बचत शुन्य हो यहां हम देखेंगे सामुहिक पूर्ती उभोग और बचत का योग अर्थात सौ रुपए है तत पश्चात आय में व्रिद्धी हुई, उभोग में व्रिद्धी हुई आय में प्रतेक स्तर पर 100 रुपे की व्रिद्धी हुई जबकि उभोग में प्रतेक स्तर पर केवल 50 रुपे की व्रिद्धी हुई आय में से उभोग को घटाने के पश्चात हमें बचत प्राप्त होती है जो की पचास, सौ और एक सो पचास रुपए है इसके पश्चात वही उभोग तथा बचत का योग हमें सामुहिक पूर्ती प्रदान करता है और यह सामुहिक पूर्ती आय के समान है अब सामुहिक पूर्ती को मैं आपको रेखा चित्र की सहायता से समझाता हूँ रेखा चित्र हमने पिछले भाग में सामुहिक मांग का पढ़ा था हमने देखा था कि सामुहिक मांग वाई अक्ष से प्रारंब होती है सामुहिक मांग हम वाई अक्ष से चालू होती है तथा उभोग का वकर भी वाई अक्ष से ही चालू होता है क्योंकि आए के शुन्यस्तर पर भी उभोग कुछ न कुछ सदयव रहता है यह है वाई अक्ष यह है एक्स अक्ष एक्स अक्ष पर आए एवं रोजगार लिखा जाता है जो की सामुहिक मांग के समय भी हमने लिखा था जबकि वाई अक्ष पर यहां सामुहिक पूर्ती को लिखा जाएगा वाई अक्ष पर उसी को लिखा जाता है जिसका वक्र आप बनाते हैं पिछले भाग में हमने देखा था सामुहिक मांग के वक्र में यहां सामुहिक मांग लिखा गया था यह है एक्स अक्ष है यह है वाई अक्ष आय का स्तर 100 रुपए से बढ़ रहा है जबकि उभोग का स्तर 50 रुपए प्रतेक स्तर पर बढ़ रहा है यहाँ पर भी हम 100 का ही अंतर लेते हैं आप यह ध्यान रखिए कि जितना अंतर X अक्ष में होगा उतना ही अंतर Y अक्ष में होना चाहिए शुन्य आय के स्तर पर उभोग 50 है जो मैंने इस बिंदू द्वारा दर्शाया 100 आय के स्तर पर उभोग 100 है 200 आय के स्तर पर उभोग 150 है इन स्तीनों बिंदूओं को तथा आगे अन्य सभी बिंदूओं को जोड दिया जाता है तो हमें एक सीधी रेखा प्राप्त होती है यह सीधी रेखा उपभोग को दर्शाती है बचत शुन्य आय के स्तर पर बचत रिनात्मक है रिनात्मक बचत अर्थात वाई अक्ष का रिनात्मक भाग जो की माइनस पचास है शुन्य स्तर पर बचत माइनस पचास सौ पर बचत शुन्य यह शुन्य बचत समस्तर बिंदू कहलाता है दोसों पर बचत पचास इन सभी बिंदूओ को जोडने पर हमें बचत की एक सीधी रेखा प्राप्त होती है यह बचत की रेखा है अब सामुहिक पूर्ति आप देखेंगे आय शुन्य होने पर सामुहिक पूर्ति शुन्य है सौ पर सौ है इस कारण से सामुहिक पूर्ति का वक्र पेंतालिस डिगरी का कोन बनाते हुए जाता है यह वक्र सामुहिक पूर्ति को दर्शाता है विश्व में प्रतेख अर्थवेस्था की सामुहिक पूर्ति का वक्र पेंतालिस डिगरी का ही होता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि प्रतेख अर्थवेस्था में जितनी आय का स्रजन होगा उतना ही अंतिम वस्तूओं और सेवाओं का उत्पादन होगा मान लीजिए एक अर्थविएस्ता में अंतिम वस्तूओं और सेवाओं का उत्पादन 400 करोड रुपए का हुआ तो यह 400 करोड रुपए उत्पादन के विभिन साधनों में उनकी सेवाओं के बदले में बांटे जाते हैं जिसके कारण आए और सामुहिक पूर्ती एक दूसरे के समान रहते हैं इस रेखा चितर में जहां आए और उभोग एक दूसरे के समान होते हैं उसे सम स्तर बिंदू कहते हैं इस स्तर पर बचत शुन्य है हमने पिछले भाग में देखा था कि APC एवं APS का योग इकाई के समान होता है अर्थात यदि APC 0.4 है तो यह 0.6 है यदि APC 0.25 है तो APS 0.75 है उधारन के लिए यदि यह 0.4 होगा तो यह 0.6 होगा यदि यह 0.1 होगा तो यह 0.9 होगा APC एवं APS का योग इकाई के समान होता है अब सवाल यह उठता है कि क्या इन दोनों में से कोई भी घटक इकाई से अधिक हो सकता है आप सोचिए क्या APC और APS में से कोई भी इकाई से अधिक या इकाई से कम या शुन्य या एक हो सकता है तो इसका जवाब है हाँ APC और APS में से APC इकाई से अधिक हो सकता है ऐसा कब होता है? मान लीजिए एक परिवार की आए सो रुपए है तो उसका उपभोग दो सो रुपए हो सकता है हमने पड़ा आए के शुन्य स्तर पर भी उपभोग कुछ ना कुछ होता है इसी परकार जितनी भी आए होती है उस आए से उपभोग का स्तर अधिक हो सकता है यह दर्शाता है की परिवार या तो किसी से रिन लेता है या अपनी वर्तमान बचत का प्रियोग करता है इस अवस्था में बचत रिनात्मक हो जाती है यहां हम APC को ग्याद करते हैं तो APC आपको पिछले अध्याय का याद हो तो APC को ग्याद करने के लिए उपभोग को आए से विभाजित किया जाता है उसी प्रकार यहां पर यदि उभोग जो की 200 रुपए है को आए जो की 100 रुपए है से विभाजित करने पर हमें APC दो प्राप्त होगा APC का फॉर्मूला C को Y से विभाजित करने पर प्राप्त होता है इसी प्रकार 200 को 100 रुपए से विभाजित करने पर हमें APC दो यानि इकाई से अधिक प्राप्त हुआ इस अवस्था में APS का मुल्य क्या होगा APS को ग्याद करने के लिए हमने देखा था कि APS ग्याद करने के लिए बचत को Y से विभाजित किया जाता है अर्थात माइनस 100 रुपए को 100 रुपए से विभाजित करने पर हमें माइनस एक प्राप्त होगा यहाँ देखने वाली बात यह है कि APC और APS का योग एक है परन्तु APC इकाई से अधिक है और APS रिनात्मक है इसी समी करन को हम रेखा चितर में समझते हैं रेखा चितर में APC कहाँ इकाई से अधिक है APC इकाई से अधिक वहाँ होता है जहां उभोग का स्तर आई से अधिक हो और रेखा चितर में उभोग का स्तर आई से अधिक इस भाग में है अर्थात यह भाग दर्शाता है कि APC इकाई से अधिक है तथा APS रिनात्मक है अगला सवाल कि क्या APC और APS में से कोई इकाई के समान या कोई शुन्य हो सकता है तो इसका जवाब है हाँ APC और APS में से APC इकाई के समान जबकि APS शुन्य हो सकता है इसे मैं आपको एक उधारन की सहायता से बताता हूँ मान लीजिए एक परिवार की आए सो रुपय है तथा उसका उपभोग भी सो रुपय है इस अवस्था में बचत शुन्य है APC को प्राप्त करने के लिए उभोग को आए से विभाजित किया जाता है अर्थात सो रुपय को सो रुपय से विभाजित करने पर हमें इकाई प्राप्त होती है उसी परकार APS को प्राप्त करने के लिए S को Y से विभाजित किया जाता है अर्थात शुन्य को 100 रुपई से विभाजित करने पर हमें शुन्य प्राप्थ होता है यहाँ APC एवं APS का योग इकाई के समान है परन्तु APC एक है अर्थात इकाई और APS शुन्य है इस समीकरण को हम रेखा चितर में समझने का प्रयास करते हैं रेखा चितर में कहाँ पर APC एकाई के समान है APC एकाई के समान वहां होता है जहां आय और भोग एक दूसरे के समान हो और यह बिंदू समस्तर बिंदू होता है यहाँ बचत शुन्य है अर्थात यह दो बिंदू दर्शाते हैं कि APC एकाई के समान एवं APS शुन्य है मेरे खयाल में आपको यह अच्छे से समझ में आया होगा अब सामुहिक पूर्ती के बारे में ही हम आगे बढ़ते हैं मैंने आपको बताया कि सामुहिक पूर्ती का वक्र हमेशा 45 डिगरी का होता है और यह सामुहिक पूर्ती आय को भी दर्शाती है विश्व में प्रतेक अर्थवेस्ता का सामुहिक पूर्ती वक्र 45 डिगरी का ही होता है यह मैंने अभी आपको बताया परंतु यदि एक अर्थवेस्ता पून रोजगार को प्राप्त कर लेती है तो वहां सामुहिक पूर्ती वक्र उद्वराधर बनता है जो यह दर्शाता है कि एक अर्थवेस्ता इससे अधिक उत्पादन नहीं कर सकती क्योंकि वह अर्थवेस्ता पून रोजगार को प्राप्त कर चुकी है पून रोजगार का अभी प्राय है उत्पादन के सभी संसाधनों का पून एवं कुशलतम प्रियोग करना सामुहिक पूर्ती वक्र 45 डिगरी का होता है अब सामुहिक पूर्ती अर्थात समगर पूर्ती के बारे में हम और थोड़ा सा अध्यन करते हैं सामुहिक पूर्ती के लिए मैं आपको एक बार और बताता हूँ सामुहिक पूर्ती का वक्र बनाने के लिए अभी मैंने आपको यह समझाया कि सामुहिक पूर्ती का वक्र 45 डिगरी का होता है और इस 45 डिगरी के होने का अभी प्राय है कि अर्थविष्था में आए और उत्पादन एक दूसरे के समान होते हैं आपको याद होगा हम वक्र के एक्स अक्ष पर क्या लिखते हैं आए एवं रोजगार यदि एक अर्थविष्था पूर्ण रोजगार को प्राप्त कर लेती है मान लीजिए यह रोजगार का स्तर है 10 करोड, 20 करोड, 30 करोड, 40 करोड इसी प्रकार से अर्थविष्था का पूर्ण रोजगार का स्तर हमें यहां अर्थात 70 करोड पर प्राप्त होता है एक अर्थविष्था की कारेशील जनसंख्या यदि पूर्ण रूप से कारे करती है तो वह पूर्ण रोजगार की स्थिती कहलाती है यह पूर्ण रोजगार के स्थर को दर्शाता है पूर्ण रोजगार का अभी प्राय हुआ कि इससे अधिक रोजगार प्रदान नहीं किया जा सकता और यहें पूर्ण रोजगार के स्तर पर उत्पादन का स्तर भी स्थिर रहेगा अर्थात इससे अधिक उत्पादन नहीं किया जा सकता इस अवस्था में सामुहिक पूर्ती वक्र उद्वराधर हो जाता है अब पूर्ण रोजगार का स्तर सतर करोड मान लीजिए सतर असी कुछ भी हो सकता है पूर्ण रोजगार का स्तर सतर करोड है इसमें से कितने लोगों को रोजगार प्राप्त होगा यह पूर्ण रूप से सामुहिक मांग पर निर्भर करता है हमने पिछले भाग में देखा था कि सामुहिक मांग का वक्र वाई अक्ष से प्रारंब होता है यह सामुहिक मांग वाई अक्ष से प्रारंब होकर मान लीजिये सामुहिक पूर्ती को इस स्तर पर इस बिंदु पर काटती है जिसका अभी प्राय है कि अर्थ्विस्ता में इतने लोगों को रोजगार प्राप्त होगा यहां हमने देखा कि इतने लोगों को 35 करोड लोगों को रोजगार प्राप्त हुआ अब सामुईक मांग में परिवर्तन के दो घटक होते हैं उपभोग एवं निवेश क्योंकि सामुहिक मांग उपभोग और निवेश का योग है यदि उपभोग में वृद्धी होती है या निवेश में वृद्धी होती है तो सामुहिक मांग वक्र उपर की ओर खिसकता जाता है और वह सामुईक पूर्ती को धीरे धीरे बढ़ते हुए पूर्ण रोजगार के स्तर पर काटता है यह बिंदू अल्प रोजगार का स्तर दर्शाता है जबकि यह बिंदू पूर्ण रोजगार के स्तर को दर्शाता है यदि इसके पश्चात भी सामुहिक मांग में वृद्धी होती है तो सामुहिक मांग वक्र सामुहिक पूर्ती को उसके पुन रोजगार स्तर से भी उपर काटता है इसका अभिप्राई यह है कि अर्थव्यस्था में लोगों की आय अधिक है लोगों की क्रेशक्ति अधिक है यह सामुहिक मांग एडी टू द्वारा दर्शाया गया यहाँ यदि हम सामुहिक पूर्ती वक्र को कलात्पक रूप से आगे बढ़ाते हैं तो हम देखते हैं कि सामुहिक पूर्ती वकर सामुहिक मांग को इस बिंदू पर काड़ता है जिसका अभिप्राय है कि अर्थविवस्था में मांग को पूरा करने के लिए इतना रोजगार चाहिए परंतु अर्थविवस्था पूर्रोजगार पर यहां है आज हमने पड़ा कि सामुहिक मांग सामुहिक पूर्ती को पूर्ण रोजगार पर पूर्ण रोजगार से पहले एवं पूर्ण रोजगार के बाद कहीं भी काट सकती है यह तीनों बिंदू क्या कहलाते हैं साम में अर्थात संतुलन संतुलन का अभिप्राय है जहां सामुहिक मांग एवं सामुहिक पूर्ती एक दूसरे के समान हो हमने पढ़ा कि सामुहिक मांग एवं सामुहिक पूर्ती एक दूसरे के साथ कैसे संबन्दित है अगले भाग में हम इसके आगे का अध्यन करेंगे आप अपनी पुस्तक में इसे अच्छे से पढ़िएगा नमस्कार झाल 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 झाल